Hi guys, I hope you all are doing great. हम लोग बात कर रहे हैं हमारे Daily Current Affairs सेशन की, जो सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है हमारे दोनों चैनल्स Pinnacle और फ्रंटियर आईएएस पर। आज की तारीख है 3 March 2023। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं, S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। साथ ही साथ for daily videos, P D F and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स फ्रंटियर आईएएस और S S G L Pinnacle online को ज्वाइन ज़रूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि मध्य प्रदेश में कौल जनजाति महाकुंभ को किसने संबोधित किया? करेक्ट आंसर था अमित शाह। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था 2023 मार्कोनी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? करेक्ट आंसर था हरि बालकृष्णन। स्टार्ट करेंगे, फर्स्ट क्वेश्चन है, फिक्की के नए महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? करेक्ट आंसर है शैलेश पाठक। डिटेल्स देख लो। तो पूर्व नौकरशाह शैलेश पाठक को Federation of Indian Chambers of Commerce and Industry FICCI का नया महासचिव नियुक्त किया गया है। उन्होंने 1 मार्च को कार्यभार संभाला था। 37 साल के लंबे करियर में उन्होंने एक आईएएस अधिकारी के रूप में सरकार के साथ-साथ निजी क्षेत्र की बड़ी कंपनियों में काम किया है। उन्होंने ग्रेजुएशन के बाद 1986 में आईआईएम कोलकाता से एमबीए की डिग्री हासिल की। फिक्की ने यह भी घोषणा की कि अरुण चावला महानिदेशक 30 जून 2023 को सेवानिवृत्त होंगे और एक सलाहकार की भूमिका में परिवर्तित होंगे। 1927 में स्थापित फिक्की भारत में एक सबसे बड़ा और सबसे पुराना शीर्ष व्यापार संगठन है। इसका इतिहास स्वतंत्रता के लिए भारत के संघर्ष, इसकी औद्योगिकरण और सबसे तेजी से बढ़ती वैश्विक अर्थव्यवस्थाओं में से एक के रूप में उभरने के साथ निकटता से जुड़ा हुआ है। यह उन्हें तस्वीर में देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य का मंदिर अनुष्ठान कार्यों के लिए एक रोबोटिक हाथी को शामिल करने वाला भारत का पहला मंदिर बन गया है? करेक्ट आंसर है केरल। डिटेल्स देख लो। तो केरल के त्रिशूर जिले में इरिंजा दापली श्री कृष्ण मंदिर मंदिर के अनुष्ठानों के लिए एक यांत्रिक सजीव हाथी का उपयोग करने वाला देश का पहला मंदिर बन गया है। मंदिर के पुजारियों ने इरिंजा दापली रमन एक शानदार सजीव यांत्रिक या रोबोटिक हाथी के देवता को नडाई रूथल या औपचारिक भेंट की। पुरस्कार विजेता भारतीय फिल्म अभिनेता पार्वती थिरुवोथु के सहयोग से पशु अधिकार संगठन People's for the Ethical Treatment of Animals PETA India द्वारा इरिंजा दापली रमन को मंदिर को उपहार में दिया गया है।
इरिंजा दापली रमन सुरक्षित और क्रूरता मुक्त तरीके से मंदिर में समारोह आयोजित करने में मदद करेगा, जिससे वास्तविक हाथियों के पुनर्वास और वनों में जीवन का समर्थन होगा, कैद की भयावहता समाप्त होगी। यहाँ तस्वीर में देख लीजिए। बात करें यहाँ पर केरला की, तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Mulla Periyar dam Periyar, Idukki dam Periyar, Kakki dam Kakki. इसके नेशनल पार्क्स में आता है Anamudi Shola national park, Mathikettan Shola national park, Pampadum Shola national park, Periyar national park. Kerala की कैपिटल तिरुवनंतपुरम, गवर्नर है Arif Mohammad Khan, chief minister Pinarayi Vijayan. Next देखो, कौन सा देश पूरे उत्तर प्रदेश में 30 नई संपत्तियों को खोलने के लिए 7,200 करोड़ रुपए का निवेश करेगा? करेक्ट आंसर है जापान। डिटेल्स देख लो। तो जापान का प्रतिष्ठित आतिथ्य समूह hotel management international company limited पूरे उत्तर प्रदेश में 30 नई संपत्तियां खोलेगा। कंपनी ने यूपी ग्लोबल इन्वेस्टर्स समिट में 7,200 करोड़ रुपए के निवेश के लिए यूपी सरकार के साथ एक एमओयू साइन किया है। यूपी के विकास के भागीदार के रूप में जापान पर एक सत्र को संबोधित करते हुए एचएमआई समूह के निदेशक जनसंपर्क ताकामोटो योकोयामा, जो जापान के प्रमुख शहरों में 60 से अधिक होटलों का संचालन करते हैं, ने कहा कि वाराणसी में श्री काशी विश्वनाथ धाम कॉरिडोर के विकास के बाद एक बड़ी संख्या में पर्यटक यहां आ रहे हैं। यह हमारे लिए इस राज्य में निवेश करने का एक अनुकूल अवसर है, क्योंकि आतिथ्य उद्योग बढ़ रहा है। यूपी की औद्योगिक नीतियां एचएमआई समूह के लिए उत्साहजनक है। समूह आगरा, वाराणसी और अयोध्या सहित 30 प्रमुख स्थानों में अपनी होटल श्रृंखला का विस्तार करेगा। बात करें यहाँ पर जापान की, तो इसकी कैपिटल है टोक्यो, करेंसी है येन। नेक्स्ट देखो, नॉर्थ ईस्ट के पहले कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का अनावरण किसने किया? करेक्ट आंसर है हिमंत बिस्वा शर्मा। डिटेल्स देख लो। तो असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा ने असम के कामरूप मेट्रोपॉलिटन जिले के सोनापुर में स्थित दामोरा पाथर में स्थापित होने वाले उत्तर पूर्व भारत के कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट का उद्घाटन किया। रेडलमैन टेक्नोलॉजीज प्राइवेट लिमिटेड के बैनर तले उद्यमी पंकज गोगोई और राकेश डोले द्वारा यह प्लांट स्थापित किया जा रहा है। संयंत्र नवंबर 2023 में प्रसंस्करण शुरू कर देगा। इसमें प्रतिदिन 5 टन कंप्रेस्ड बायोगैस की उत्पादन क्षमता होगी, जो कच्चे माल जैसे मवेशियों के गोबर, नगरपालिका के ठोस कचरे आदि से उत्पादित की जाएगी। सोनापुर कंप्रेस्ड बायोगैस संयंत्र असम सरकार के स्वच्छ और हरित ऊर्जा में क्रमिक परिवर्तन करने के लक्ष्य में महत्वपूर्ण योगदान देगा।
बात करें यहाँ पर असम की, तो इसकी फोक डांस में आता है Bihu, UNESCO world heritage sites में आता है Kaziranga national park. National parks में आता है Kaziranga national park, Manas national park, Orang national park, Dibru Saikhowa national park, Nameri national park. Assam की कैपिटल है डिस्पुर, गवर्नर है गुलाब चंद कटारिया, इसके सीएम है हिमंत बिस्वा शर्मा। नेक्स्ट देखो, किस कंपनी ने अपनी पहली ईसॉप योजना की घोषणा की? करेक्ट आंसर है पिलग्रिम। डिटेल्स देख लो। तो D to C that is direct to consumer personal care brand Pilgrim ने अपनी पहली ईसॉप योजना की घोषणा की है। इसने अपने 10% शेयरों को अपने 100% कर्मचारियों के लिए ईसॉप पूल में रखा है। इसने एक बयान में कहा, कंपनी में एक साल बिताने वाले करीब 30 कर्मचारी इस योजना का लाभ उठा सकेंगे। इस घोषणा के साथ पिलग्रिम का लक्ष्य उन कर्मचारियों के प्रयासों को स्वीकार करना और पुरस्कृत करना है जिन्होंने पिछले साढ़े तीन वर्षों में धन सृजन के साथ-साथ ब्रांड के विकास का नेतृत्व किया है। कर्मचारियों के कल्याण और इसलिए लाभ पर एक मजबूत ध्यान के साथ पिलग्रिम ने पिछले 12 महीनों में अपने कर्मचारी लाभ केंद्रित खर्चों में ढाई गुना वृद्धि देखी है। इसने इसी समय अवधि में अपने कर्मचारियों की संख्या को भी दोगुना कर दिया है। एक कर्मचारी स्टॉक स्वामित्व योजना ईसॉप एक कर्मचारी लाभ योजना है जो कर्मचारियों को स्टॉक के शेयरों के रूप में कंपनी में स्वामित्व देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने सर्वश्रेष्ठ साहसिक पर्यटन स्थल का पुरस्कार जीता है? करेक्ट आंसर है जम्मू और कश्मीर। डिटेल्स देख लो। तो इंडिया टुडे टूरिज्म सर्वे ने बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म अवार्ड के लिए जम्मू कश्मीर टूरिज्म को चुना है। केंद्रीय संस्कृति और संसदीय मामलों के राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने नई दिल्ली में पुरस्कार प्रदान किए। यह पुरस्कार जम्मू कश्मीर पर्यटन विभाग को गुलमार्ग को अंतर्राष्ट्रीय व्यवस्था के एक साहसिक गंतव्य के रूप में बढ़ावा देने के प्रयासों के लिए दिया गया है। यह पुरस्कार विभाग की ओर से पर्यटन के उपनिदेशक एलियास अहमद द्वारा प्राप्त किया गया था। बात करें यहाँ पर जम्मू और कश्मीर की, तो इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर है मनोज सिन्हा, लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर है बी डी मिश्रा। नेक्स्ट देखो, 1300 साल पुराना बौद्ध स्तूप किस राज्य में पाया गया है? करेक्ट आंसर है ओडिशा। डिटेल्स देख लो। तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने हाल ही में पुरी में स्थित जगन्नाथ मंदिर के पास एक 1300 साल पुराने बौद्ध स्तूप की खोज की है।
खनन कार्य के दौरान स्तूप की खोज की गई थी। यहाँ खोंडालाइट पत्थर का खनन होता है। यह एक रूपांतरित चट्टान है और इसका उपयोग पुरी जगन्नाथ मंदिर के निर्माण में किया गया था। खोजा गया स्तूप 4.5 मीटर लंबा है। यह सातवीं या आठवीं शताब्दी का है। स्तूप की खोज उड़ीसा के प्रबादी स्थल में हुई थी। प्रबादी स्थल एक प्रमुख बौद्ध परिसर ललितगिरी के पास स्थित है। ललितगिरी में कई स्तूप, बौद्ध चित्र और मठ हैं। यहाँ तस्वीर में देख लीजिए। बात करें यहाँ पर उड़ीसा की तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है सन टेम्पल कोणार्क, डैम्स और रिवर्स में आता है Hirakud dam Mahanadi, Indravati dam Indravati. National parks में आता है Bhitarkanika national park, Simlipal national park. Famous lake में आता है चिलिका लेक। ओडिशा की कैपिटल है भुवनेश्वर, गवर्नर है Ganeshi Lal, chief minister Naveen Patnaik. Next question है 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार किसने जीता? करेक्ट आंसर है लियोनेल मेसी। डिटेल्स देख लो। तो अर्जेंटीना के लियोनेल मेसी ने 2022 के लिए सर्वश्रेष्ठ फीफा पुरुष खिलाड़ी का पुरस्कार जीता है। उन्होंने पेरिस में सेले पेलेल में प्रसिद्ध ट्रॉफी उठाने के लिए अपने Paris Saint Germain PSG team के साथी किलियन एम्बापे और रियल मैड्रिड के कप्तान करीम बेंजेमा को मात दी। इस अवार्ड के अदर विनर्स हैं फीफा मेंस प्लेयर 2022 Lionel Messi, FIFA women's player 2022 Alexia Putellas, FIFA men's coach 2022 Lionel Scaloni, FIFA women's coach 2022 Sarina Wiegman, FIFA men's goalkeeper 2022 Emiliano Martinez, FIFA women's goalkeeper 2022 Mary Earps, most spectacular goal in 2022 Marcin Oleksy, FIFA fan award 2022 Argentine fans, FIFA fair play award 2022 Luka Lochoshvili. यहाँ तस्वीर में देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने व्यापार वित्त के लिए एग्जिम बैंक के साथ समझौता किया है? करेक्ट आंसर है आरबीएल बैंक। डिटेल्स देख लो। तो आरबीएल बैंक निजी ऋणदाता ने कहा कि उसने सीमा पार वाणिज्यिक परिचालन की सुविधा के लिए व्यापार सहायता कार्यक्रम टैब के तहत भारतीय निर्यात आयात बैंक एग्जिम बैंक के साथ एक समझौता किया है। भारतीय निर्यात आयात bank India Exim bank trade का सीमा पार लेन देन के लिए सहायता कार्यक्रम व्यापार उपकरणों को ऋण वृद्धि प्रदान करके विश्व स्तर पर भारत के निर्यात को सुविधाजनक बनाने का इरादा रखता है। इंडिया एग्जिम बैंक कार्यक्रम के माध्यम से उभरते देशों में भाग लेने वाले विदेशी बैंकों और संस्थानों के साथ नए व्यापार चैनल खोलेगा। व्यापार उपकरणों के लिए टैप का क्रेडिट अपग्रेड व्यापार वित्त पोषण को प्रोत्साहित करेगा और भारतीय निर्यातकों को सहायता को मजबूत करेगा।
लास्ट क्वेश्चन है आज के सेशन के लिए, विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस यानी वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे कब मनाया जाता है? करेक्ट आंसर है 1 मार्च। डिटेल्स देख लो। तो प्राकृतिक आपदाओं, दुर्घटनाओं और अन्य आपात स्थितियों से लोगों और उनकी संपत्ति की सुरक्षा में नागरिक सुरक्षा उपायों के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए 1 मार्च को विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। यह दिन कई नागरिक सुरक्षा संगठनों के काम का सम्मान करता है। यह दिन संगठनों द्वारा समुदाय की रक्षा करने और जीवन बचाने के लिए किए गए प्रयासों को भी पहचानता है। यह दिन नागरिक रक्षा कर्मियों के योगदान को भी पहचानता है, जो अपने समुदायों की सुरक्षा और भलाई सुनिश्चित करने के लिए अथक प्रयास करते हैं। इस वर्ष की थीम है भविष्य की पीढ़ियों की सुरक्षा और सुरक्षा के लिए दुनिया के अग्रणी विशेषज्ञों को एकजुट करना, यानी uniting the world's leading specialists for the safety and security of future generations. Quickly बात कर लेते हैं आज के सेशन की समरी की। तो फिकी के नए सेक्रेटरी जनरल बने हैं शैलेश पाठक। रिचुअल ड्यूटीज के लिए रोबोटिक एलिफेंट को इंडक्ट करने वाला इंडिया का पहला स्टेट टेम्पल बना है केरला। उत्तर प्रदेश में 30 न्यू प्रॉपर्टीज के लिए 7200 करोड़ रुपए इन्वेस्ट करेगा जापान। नॉर्थ ईस्ट के पहले कंप्रेस्ड बायोगैस प्लांट को अनवील किया हिमंत बिस्वा शर्मा ने। अपनी पहली ईसॉप स्कीम को अनाउंस किया है पिलग्रिम ने। Best adventure tourism destination award जीता है जम्मू और कश्मीर ने। 1300 साल पुराने बुद्ध स्तूपा को फाउंड किया गया ओडिशा में। 2022 का best FIFA men's player prize जीता है लियोनेल मेसी ने। ट्रेड फाइनेंस के लिए एग्जिम बैंक ने आरबीएल बैंक के साथ एग्रीमेंट साइन किया और वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे 1 मार्च को मनाया जाता है। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, एक नए युग की शुरुआत को चिन्हित करने के लिए किस कंपनी ने अपना लोगो अपडेट किया है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, पेप्सिको इंडिया का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? दोनों क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस सेशन से हैं, इनके आंसर नहीं आएगा तो उनको चेक कर लेना। दोनों चैनल्स को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन जरूर करना है। Thank you so much. I see you in my next session.